नमस्कार दोस्तों, PL TRICKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस क्लास में UPSSSC सामान्य जानकारी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस की चैप्टर वाइज क्लास को लेकर आया हूं और इस क्लास के अंतर्गत हम लोग कंप्यूटर के चैप्टर वाइज क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, क्लास को पूरा देखें, अंत तक बने रहें आप लोग। दोस्तों आइए शुरू करते हैं आज की इस क्लास के क्वेश्चन नंबर 171 से। क्वेश्चन नंबर 171 है, निम्नलिखित में से कौन सा पैराग्राफ फॉर्मेटिंग है दोस्तों आपको बताना है। तो राइट आंसर यहाँ पे आपको बताना है, तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, अलाइनमेंट इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा। पैराग्राफ फॉर्मेटिंग में तीन चीज़ें होती हैं, पहला अलाइनमेंट, दूसरा स्पेसिंग, तीसरा इंडेंट्स होता है दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है 172 है, कंप्यूटर के टूल्स जैसे कि वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट निम्नलिखित में से किस कंपनी के प्रोडक्ट हैं आपको बताना है। तो राइट आंसर यहाँ पे इस क्वेश्चन का हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर बनेगा दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट। कंप्यूटर के टूल्स जैसे कि वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विकसित वर्ड प्रोसेसर है। इसका मुख्य कार्य टेक्स्ट या दस्तावेज को संचालित करना है दोस्तों। एमएस ऑफिस के अंतर्गत मुख्य चार प्रोग्राम आते हैं, MS Word, MS Excel, MS PowerPoint, MS Access आता है। एमएस ऑफिस सर्वप्रथम सन उन्नीस सौ नवासी में माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन द्वारा मैक ओएस के लिए शुरू किया गया। फिर 1990 में विंडोज़ के लिए प्रथम संस्करण एमएस ऑफिस 3.0 ऑफिस लाया गया। वर्तमान में एमएस ऑफिस 2016 चल रहा है दोस्तों। एमएस ऑफिस के प्रमुख कार्य copy, cut, paste, find and replace, font, auto correct, spelling and grammar की जांच शुरू करना होता है दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 173 है, जब आप एक नई एक्सेल वर्कबुक खोलते हैं तो खोलने, खोलने के समय डिफ़ॉल्ट रूप से कितनी वर्कशीट होती हैं? महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, 3 इसका सही जवाब बनेगा। एमएस एक्सेल, एमएस एक्सेल में डिफ़ॉल्ट रूप से एक वर्कबुक 3 वर्कशीट के साथ ओपन होता है और एक वर्कबुक में अधिकतम 255 वर्कशीट होता है दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 174 है, कंप्यूटर की कीबोर्ड में पेस्ट कमांड के लिए निम्नलिखित में से कौन सा शॉर्टकट उपयोग होता है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, कंट्रोल प्लस वी यहाँ पे राइट आंसर बनेगा। कंप्यूटर कीबोर्ड में उपयोग किए गए shortcut, shortcut control plus N का यूज हम एक नई फाइल बना, बनाने के लिए करते हैं। कंट्रोल प्लस ओ का चयनित फाइल को खोलने के लिए करते हैं। कंट्रोल प्लस एस चयनित फाइल की को सुरक्षित करने के लिए। कंट्रोल प्लस पी का प्रयोग हम लोग चयनित फाइल को प्रिंट करने के लिए करते हैं। कंट्रोल प्लस सी आप लोग जानते हैं चयनित फाइल चित्र या टेक्स्ट की प्रतिलिपि बनाना। कंट्रोल we का प्रयोग सामग्रियों को प्रविष्ट बिंदु पर पेस्ट करना होता है। कंट्रोल प्लस जेड का प्रयोग अंतिम आदेश को विफल करना होता है। तो कंट्रोल प्लस ई का यूज टेक्स्ट या पैराग्राफ को दाएं तथा बाएं मार्जिन के बीच में रखना होता है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 175 है दोस्तों, विंडोज़ में लॉग ऑन करने के बाद दिखने वाले प्रमुख स्क्रीन एरिया को क्या कहते हैं, आपको बताना है। तो यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, डेस्कटॉप कहते हैं। विंडोज़ में लॉग ऑन करने के बाद दिखने वाले प्रमुख स्क्रीन एरिया को डेस्कटॉप कहते हैं। यह सभी प्रोग्रामों तथा उन तक पहुँचने के लिए आवश्यक निर्देशों की पृष्ठभूमि है। एक अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 176, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के संदर्भ में गटर मार्जिन नामक फीचर को निम्नलिखित में से किसके लिए उपयोग किया जाता है, आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, बेहतर डॉक्यूमेंट बाइंडिंग के प्रबंधन के लिए। ऑप्शन बी राइट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 177 है, निम्नलिखित में से कौन सी कुंजी पटल लघुपथ की कीबोर्ड शॉर्टकट विंडोज प्रचालन प्रणाली ऑपरेटिंग सिस्टम में स्टार्ट मेनू को दर्शाती है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, कंट्रोल प्लस स्केप हो जाता है। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर बनेगा। कंट्रोल प्लस जेड जो है अंडू किए गए कार्य को पहले जैसा करना होता है। एल्ट प्लस स्पेस बार का यूज प्रोग्राम को विंडो मेन्यू खोलने के लिए करते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी होगा और इसका यूज स्टार्ट मेनू खोलना होता है दोस्तों। और एल्ट प्लस इंटर का यूज चयनित विषय की प्रॉपर्टी खोलना होता है। कंट्रोल प्लस जेड का आपको एक्सप्लेन कर दिया गया है, ऑप्शन बी में दिया गया है। अल्ट प्लस स्पेस बार इसका मीन्स हो, इसका प्रयोग प्रोग्राम का विंडो मेनू खोलने के लिए करते हैं। तो दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 178 है, विंडोज साउंड फाइल का एक्सटेंशन क्या होता है दोस्तों? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ए डॉट वेब, इसका सही जवाब बनेगा दोस्तों। विंडोज साउंड फाइल का एक्सटेंशन डॉट वेब होता है, जिसका उपयोग पीसी पर ऑडियो को संग्रहित करने के लिए किया जाता है। वेब को वेब फॉर्म ऑडियो फाइल भी कहते हैं, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 179 है, यदि आप अधिक रैम स्थापित करते हैं तो माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ आधारित कंप्यूटर पर क्या असर होगा? तो राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, यह तेज गति से काम करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 180 है, कंप्यूटर में एक दस्तावेज से पूरे पाठ का चयन करने के लिए किन कुंजियों को दबाया जाना चाहिए? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, कंट्रोल प्लस ए। किसी कंप्यूटर में कंट्रोल प्लस ए कुंजी दबाने से संपूर्ण आलेखन का चयन किया जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 181 है, निम्न में कौन सुमेलित नहीं है? दिए गए ऑप्शंस में से आपको इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा option D, M S PowerPoint P T P. Option D यहाँ पे राइट आंसर बनेगा। एम एस वर्ड डॉक M S Word doc से सुमेलित है, M S Excel X L S से सुमेलित है, M S Paint J P G से सुमेलित है, जबकि M S power point P P T से सुमेलित होता है दोस्तों, पीपीटी ध्यान रखिएगा, पीटीपी से सुमेलित नहीं होता है। यहाँ पे ऑप्शन डी गलत दिया गया है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 182 है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड उदाहरण है, किसका उदाहरण है दोस्तों? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उदाहरण है, ऑप्शन डी राइट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर विविध से है, एक सौ तिरासी क्वेश्चन नंबर, कंप्यूटर स्टार्टअप कौन सा प्रोग्राम निष्पादन के लिए कर्नेल को मुख्य मेमोरी में खोजता है और लोड करता है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, बूट स्ट्रैप प्रोग्राम। बूट स्ट्रैप वह प्रोग्राम है जो स्टार्टअप के समय ऑपरेटिंग सिस्टम को इनिशियलाइज करता है। बूट स्ट्रैपिंग इंस्ट्रक्शन के एक सेट को लोड करने की प्रक्रिया है। जब किसी कंप्यूटर को पहली बार स्टार्ट या बूट किया जाता है तो स्टार्टअप प्रक्रिया के समय लोडर पहले पावर ऑन सेल्फ टेस्ट करता है, जिसे पोस्ट भी कहा जाता है। यदि पोस्ट सफल होता है और कोई समस्या नहीं मिलती है तो बूट स्ट्रैप लोडर कंप्यूटर के ऑपरेटिंग सिस्टम को मेमोरी में लोड करता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है 184, निम्नलिखित में से किसका नाम क्लास नाम के समान होना चाहिए? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी, कंस्ट्रक्टर। कंस्ट्रक्टर एक विशेष मेथड है जिसका उपयोग ऑब्जेक्ट को इनिशियलाइज करने के लिए किया जाता है। जब किसी क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया जाता है तो कंस्ट्रक्टर को कॉल किया जाता है। इसका उपयोग ऑब्जेक्ट एट्रीब्यूट्स के लिए इनिशियल, इनिशियल वैल्यू प्रारंभिक मान सेट करने के लिए किया जाता है। इसका वही नाम है जो उस क्लास का है जिसमें वह रहता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर बनेगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ पचासी है, निम्नलिखित में से किन रिसेंट ट्रेंड्स को प्रोसेसर, मेमोरी इत्यादि जैसे विभिन्न कंप्यूटिंग संसाधनों को सारांशन के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जो आईटी के खर्च को कम करने का सबसे प्रभावी तरीका है? तो यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा option D, virtualisation. Option D right answer हो जाएगा। वर्चुअलाइजेशन को प्रोसेस, मेमोरी इत्यादि जैसे विभिन्न कंप्यूटिंग संसाधनों को सारांशन के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जो आईटी के खर्च को कम करने का सबसे प्रभावी तरीका है। वर्चुअलाइजेशन में virtual computer, hardware platform, storage device, computer network संसाधनों सहित किसी चीज़ का वर्चुअल वर्जन बनाने की प्रक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ छियासी है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसे ओवरलोड किया जा सकता है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option D, function. Function overloading function वास्तव में विभिन्न कार्यों का एक सेट है जो एक ही नाम के विभिन्न कार्यों को निष्पादित करने के लिए उपयोग किया जाता है, जैसे void my fun, void my fun इस तरह से। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 187, किस प्रकार के मॉडेम्स में क्लॉक रिकवरी शॉर्टकट होते हैं? तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा, synchronous modem. Option A right answer बनेगा दोस्तों। सिंक्रोनम, सिंक्रोनम क्रोनस मॉडेम डेटा के साथ क्लॉक सिग्नल भेजते हैं। डेटा से क्लॉक सिग्नल को पुनर्प्राप्ति करने के लिए आवश्यक अतिरिक्त सर्किटरी के कारण एसिंक्रोनस मॉडेम की तुलना में अधिक महंगा होता है। सिंक्रोनस प्रोटोकॉल के कुछ उदाहरण हैं X modem, Y modem, Z modem. दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है 188 क्वेश्चन नंबर, निम्नलिखित में से क्या एक, क्या एस रैम की विशेषता नहीं है? दिए गए ऑप्शंस में से आपको बताना है। तो यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इसे एक सेकंड में कई बार रिफ्रेश करने की आवश्यकता होती है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 189 है, एस एम टी पी का पूर्ण रूप क्या है आपको बताना है। तो यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 190, निम्नलिखित में से कौन सी साइटें सोशल नेटवर्किंग के उदाहरण हैं? तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, पहला, दूसरा और तीसरा। लिंक, लिंक्ड इन, पिनट्रेस्ट और यहाँ पे थर्ड इंस्टाग्राम। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 191 है, निम्नलिखित में से कौन सा आई ओ डिवाइस एक ब्लॉक डिवाइस है? तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, टेप ड्राइव यहाँ पे राइट आंसर बनेगा दोस्तों। टेप ड्राइव एक डेटा स्टोरेज डिवाइस है जो चुंबकीय टेप पर डेटा को पढ़ता और लिखता है। चुंबकीय टेप डेटा संग्रह आमतौर पर ऑफलाइन अभिलेखीय डेटा संग्रहण के लिए उपयोग किया जाता है। एक टेप ड्राइव हार्ड डिस्क के विपरीत अनुक्रमिक एक्सेस स्टोरेज प्रदान करता है तथा hard disk direct access storage प्रदान करता है। दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अगला है क्वेश्चन नंबर 192, निष्पादन में प्रोग्राम को क्या नाम दिया जाता है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, प्रोसेस। प्रोसेस एक कंप्यूटर प्रोग्राम का उदाहरण है जिसे निष्पादित किया जा रहा है। इसमें प्रोग्राम कोड और इसकी गतिविधि शामिल है। एक प्रोसेस निष्पादन के कई थ्रेड्स से बनी हो सकती है जो एक साथ निर्देशों को निष्पादित करती है। क्वेश्चन नंबर अगला है 193 क्वेश्चन नंबर, ईमेल के बारे में निम्नलिखित कथनों को पढ़ें और सही विकल्प चुनें। तो यहाँ पर दोस्तों आपको इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है। तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन बी, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फर्स्ट सही है, सेकंड गलत है, ऑप्शन बी राइट आंसर बनेगा दोस्तों।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है एक सौ चौरानवे क्वेश्चन नंबर, भारत के पहले स्वदेशी रूप से विकसित ऐप स्टोर की पहचान करें जो विभिन्न डोमेन और सार्वजनिक सेवाओं की श्रेणियों में नौ सौ पैंसठ से अधिक लाइव ऐप होस्ट करता है। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, मोबाइल सेवा app store, option D right answer है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ पंचानवे है, डेड लॉक क्या है? महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वह स्थिति जहाँ प्रत्येक प्रोसेस, प्रोसेस अवरुद्ध हो जाता है और रिसोर्स रिलीज करने के लिए दूसरे की प्रतीक्षा करता है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ छियानवे है, निम्नलिखित में से कौन सी कंपनी वीडियो ऐप टिकटॉक का स्वामित्व रखता है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा option C ByteDance. Option C यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्तानवे में है, सत्तानवे है, एक सामान्य त्रुटि पता लगाने की कोड सीआरसी का पूर्ण रूप है, इनमें से कौन सा है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा दोस्तों option C cyclic redund redundancy redundancy check होता है दोस्तों। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। सीआरसी का पूर्ण रूप है साइक्लिक रिडंडेंसी चेक है। इसका प्रयोग एम्बेडेड नेटवर्क और अन्य एप्लीकेशंस में डेटा के आकस्मिक परिवर्तन की वजह का पता लगाने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 198 है, निम्नलिखित किस भारतीय आईटी कंपनी की पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन बी इन्फोसिस है दोस्तों, ऑप्शन बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ निन्यानवे है दोस्तों, वाटसन कंप्यूटर निम्नलिखित में से किस कंपनी का प्रोडक्ट है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, आईबीएम है। Watson super computer international business machine IBM द्वारा बनाया गया है। यह सुपर कंप्यूटर लोगों के इमोशंस को समझ लेता है। इस सुपर कंप्यूटर का नाम आईबीएम के संस्थापक थॉमस जे वाटसन के नाम पर रखा गया है दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 200 है, नेता को हमेशा, यहाँ पे राइट आंसर बनेगा उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए नेतृत्व करना चाहिए। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 201 है, एक व्यक्ति की ईमानदारी, सम्मान, न्याय और दूसरों की मदद करना सभी हैं, क्या हैं दोस्तों? सभी नैतिक मूल्य हैं दोस्तों। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 202 है, निम्न में से कौन सा सीआरटी का पूर्ण रूप है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा option D cathode ray tube होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 203 है, एसएसडी का पूर्ण रूप क्या है? तो एसएसडी का पूर्ण रूप सॉलिड स्टेट ड्राइव है दोस्तों। यह कंप्यूटर में उपयोग की जाने वाली स्टोरेज डिवाइस की एक नई पीढ़ी है।
और एसएसडी फ्लैश आधारित मेमोरी है जिसका उपयोग पारंपरिक यांत्रिक हार्ड डिस्क की तुलना में बहुत तेज है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, solid state drive. Question number 204 है, आपकी कक्षा में आपके बगल में बैठा आपका एक सबसे अच्छा दोस्त अचानक बीमार पड़ जाता है, उसे तेज बुखार है और सांस लेने में दिक्कत की शिकायत है। आप इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा दोस्तों? तो यहाँ पे राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी, स्कूल के अधिकारियों को सूचित करते हैं ताकि तत्काल उपाय किया जा सके और आप उसके माता-पिता को भी सूचित करेंगे। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 205 है, स्पष्ट संदेश भेजने के लिए महत्वपूर्ण क्रिया लिखना, बोलना, पढ़ना और शारीरिक हाव भाव जैसे कौशल क्या कहलाते हैं? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, संप्रेषण कौशल कहलाते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 206 है, परीक्षा हॉल में प्रवेश करने से पहले आपके पीछे बैठने वाला आपका मित्र आपको ऐसे बैठने के लिए कहता है कि वह उन उत्तरों की नकल कर सके जो उसे नहीं आते। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का आपको राइट आंसर देना। तो यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अपने दोस्त को विनम्रता से बताएंगे कि आप मदद नहीं कर पाएंगे क्योंकि आपको पकड़े जाने और दंडित होने का डर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 207 है, किसी संसाधक द्वारा प्रति सेकंड की जा सकने वाली संक्रियाओं की संख्या का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? इसे मेगा हर्ट्ज या गीगा हर्ट्ज में व्यक्त किया जाता है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, क्लॉक स्पीड इसका सही जवाब बनेगा। क्वेश्चन नंबर 208 है दोस्तों, बैंकों में चेकों को संसाधित करने के लिए बैंक निम्नलिखित में से कौन सी निविष्ट तकनीकी का उपयोग करते हैं, प्रयोग करते हैं दोस्तों आपको बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, एम आई सी आर का। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 209 है, जुलाई 2019 में ईस्ट कोस्ट रेलवे ने इलेक्ट्रॉनिक रूप से सूचना प्रदान करने और डिजिटल इंडिया को बढ़ावा देने के लिए किस मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, एक और यात्रा। क्वेश्चन नंबर अगला है क्वेश्चन नंबर 210, कंप्यूटर शब्दावली में पीडीएफ का पूर्ण रूप क्या है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, portable document format. Option D right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 211 है दोस्तों, प्रथम मोबाइल ओपन एक्सचेंज जोन का उद्घाटन कहाँ किया गया था? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा दोस्तों ऑप्शन डी, नोएडा में। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 212 है, निम्नलिखित किस राज्य में विशेष रूप से सरकारी कर्मचारियों के वृद्ध माता-पिता की जिम्मेदारी पर ध्यान देने के लिए प्रना-, प्रणाम आयोग नामक एक आयोग की शुरुआत की गई है दोस्तों? तो इनमें से कहाँ की गई है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, असम इसका सही जवाब बनेगा दोस्तों।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 213 है, भारत के किस राज्य ने सर्वप्रथम ट्विटर सेवा योजना आरंभ की है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 214 है, वाणिज्य और उद्योग मंत्री सुरेश प्रभु ने लापता परित्यक्त बच्चों का पता लगाने और उन पर निगरानी रखने के लिए भारत में एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। इसे कहा जाता है, इसे क्या कहा जाता है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, री यूनिट कहा जाता है। ऑप्शन ए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 215 है दोस्तों, सुरक्षा सेवाओं जैसे गोपनीयता, डेटा अखंडता, इकाई प्रमाणीकरण और डेटा मूल प्रमाणीकरण प्रदान करने के लिए गणितीय तकनीकों का उपयोग क्या कहा जाता है? तो यहाँ पे राइट आंसर बनेगा दोस्तों option B, option B right answer हो जाएगा, cryptography, option B right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 216 है दोस्तों, cathode ray tube computer monitor से चुंबकत्व को हटाने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, क्या कहा जा सकता है दोस्तों? तो राइट आंसर हो जाएगा option C degauss, option C right answer बनेगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 217 है, वर्ष 2000 में शुरू होने वाली तिथियों के लिए कैलेंडर डेटा के स्वरूपण और संग्रहण से संबंधित कंप्यूटर बग की श्रेणी क्या है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन बी वाई टू के। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 218 है, निम्न में से कौन सा डिजिटल लेजर है जिसमें क्रिप्टो करेंसी में किए गए लेन देन कालानुक्रमिक रूप से और सार्वजनिक रूप से दर्ज किए जाते हैं? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा ब्लॉक चेन। ब्लॉक चेन तकनीकी एक डिजिटल सार्वजनिक लेजर है जहां सभी प्रकार के लेन देन और सूचनाओं का स्थायी रिकॉर्ड मौजूद होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 219 है दोस्तों, भारत में प्रथम मोबाइल सेवा प्रारंभ की गई थी। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा मोदी टेल टेलस्ट्रा, इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 220 है, एक कुकी आपको बताना है इनमें से कौन सा राइट आंसर बनेगा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, उपयोगकर्ता की वेब गतिविधियों के बारे में सभी जानकारी संग्रहित करता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर 221, निम्नलिखित में से क्या कंप्यूटर प्रणाली से संबंधित नहीं है इनमें से आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ईपीएफ, ईपीएफ इसका सही जवाब बनेगा दोस्तों। PPT power point presentation, FTP file transfer protocol, URL यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर का संबंध कंप्यूटर प्रणाली से है। ईपीएफ कर्मचारी भविष्य निधि का संबंध कंप्यूटर प्रणाली से नहीं है। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों इस क्लास का, क्वेश्चन नंबर 222, आईएसडीएन एक दूरसंचार प्रौद्योगिकी है जहां ऑप्शन ए दिया गया ध्वनि, वीडियो एवं डाटा साथ साथ संचरित होते हैं। ऑप्शन बी है केवल ध्वनि संचरित होती है। ऑप्शन सी है केवल वीडियो संचरित होती है। ऑप्शन डी है केवल डाटा संचरित होता है। तो यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए, ध्वनि, वीडियो एवं डाटा साथ साथ संचरित होते हैं। तो ऑप्शन ए राइट आंसर बनेगा दोस्तों। दोस्तों यदि आपको क्लास पसंद आ रही तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते रहिए, अपना सपोर्ट बनाए रखिए दोस्तों। दोस्तों आज की इस क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।